How to fix OnePlus can't find Bluetooth device problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि Bluetooth डिवाइस जो है वो शो नहीं होते हैं, ठीक है। हम दोस्तों यहाँ पे Bluetooth डिवाइस को सर्च करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन शो नहीं होते। तो आपको क्या करना होगा, कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करना होगा, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों जब आप सॉल्यूशन करोगे तब आपको Bluetooth डिवाइस भी शो होगा, आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले बस जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट सवाल है तो नीचे ज्वाइन बटन पे क्लिक करके हमें ज्वाइन कीजिए और किसी भी वीडियो पे आपका सवाल comment कीजिए और वो comment प्रायोरिटी पे हमें शो होगा और आपका comment को 10 मिनट के अंदर पे रिप्लाई किया जाएगा और आपका प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जल्द से जल्द दोस्तों आप भी इस प्रोसेस को फॉलो करें अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, यहाँ पे देखते हैं कैसे हमें ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो दोस्तों सबसे पहले उसके लिए आपको मोबाइल रिस्टार्ट करना पड़ेगा, साथ ही साथ Bluetooth डिवाइस को रिस्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोनों ही डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए और उसके बाद आप दोबारा से रिकनेक्ट करने की कोशिश करें, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। कई बार दोस्तों जब डिवाइस कनेक्ट नहीं होते तो यही ऑप्शन है, ठीक है, आसानी से आपका प्रॉब्लम रिस्टार्ट की मदद से सॉल्व हो जाता है। लेकिन कई बार नहीं होते तो उस वक्त आपको क्या करना होता है मैं आपको इस वीडियो पे बता देता हूँ। सबसे पहले हम चेक करेंगे Bluetooth का अपडेट यहाँ पे हो सकते हैं या नहीं हो सकते, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आ, कोई डिवाइस पे होते हैं और कोई डिवाइस पे नहीं होते, लेकिन यहाँ पे चेक करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। Bluetooth यहाँ पे मैंने चेक कर लिख दिया है। तो Bluetooth का ऑप्शन आपको कई सारे मिल जाएगा, लेकिन हमारा जो ऑफिशियल Bluetooth का यहाँ पे ऐप है उसको अपडेट करने का कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, यहाँ पे हमें दूसरा ही सॉल्यूशन करना होगा, क्योंकि अपडेट का ऑप्शन रहने से अपडेट करने में अच्छा है, लेकिन नहीं होने में आपको क्या करना होता है, सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर क्लिक करके रीसेट ऑप्शन पर जाना है और Bluetooth को रीसेट करना है। उसके लिए reset WiFi and mobile Bluetooth network पर जाके आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है, मोबाइल पासवर्ड भर देना है और रीसेट कर देना है। नेक्स्ट पे आपको क्या करना है, आपको जाना है यहाँ पे apps and notifications, see all apps, और उसके बाद आपको थ्री डॉट्स में क्लिक करना है, शो सिस्टम पर क्लिक करना है और सर्च करना है Bluetooth, ठीक है। Bluetooth पे दबा के आपको स्टोरेज पर क्लिक करना है, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करना है, ओके कर देना है। ओके करने के बाद बैक करना है, मेक श्योर इसका परमिशंस अलाउ रहे और उसके बाद दू, दूसरे वाले ऑप्शन पे जाएँ, स्टोरेज, क्लियर स्टोरेज, ओके और बैक कर दें। यहाँ पे परमिशंस नहीं चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे जाइए अपने Bluetooth के ऑप्शन पे, ठीक है। तो Bluetooth यहाँ पे हम ऑन कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे दोस्तों क्या कर सकते हैं, आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। सी ऑल पे क्लिक करके आप पेयर डिवाइस चेक कर सकते हैं। और उसके बाद पेयर न्यू डिवाइस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको डिवाइसेस शो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों इसके रिलेटेड कुछ और सेटिंग तो नहीं है, तो आप सिंपली इसको फॉलो कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पे मान लीजिए कोई भी Bluetooth डिवाइस को आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ सर्च पे क्लिक करके तो ये दोस्तों आप कर सकते हैं यहाँ पे। और Bluetooth का सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है। अगर इससे दोस्तों काम बन जाते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं, Bluetooth डिवाइस कनेक्ट हो जाते हैं तो ठीक है। अगर आपको इसके बाद भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आपको क्या करना है, फ़ोन को सेफ मोड पे रिबूट कर लीजिए। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करना है, पावर ऑफ के बटन पे दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। इससे रिबूट हो जाएगा आपका फ़ोन सेफ मोड पे। और उसके बाद चेक करके देखें तो अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है अच्छी बात है। और लेकिन अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करें, सिस्टम पर क्लिक करें और डेवलपर ऑप्शन पर जाके ओके, यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, सिस्टम को अपडेट करना है, ठीक है। सिस्टम को अपडेट कर देना है तो सिस्टम अपडेट करने से काम बन जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों कुछ अपना प्रॉब्लम आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। जब Bluetooth डिवाइस यहाँ पे कनेक्ट नहीं होते, फाइंड नहीं हो पा रहा है, तो आपको सिंपली यही सॉल्यूशन फॉलो करना है। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद होगा। Thanks for watching.